नम्मर वन चानल के नम्मर वन शो साज़िश में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ सपना शुक्लाव साज़िश में आज बात इसराइल के उस आक्शन की जिसने हमास को मूध दिखाने लायक तक नहीं चोड़ाया गाजा पट्टी से कुछ ऐसी तस्वीरे आ रही हैं जिनको देख पाना इसमाइल हानिया के लिए बहुत मुश्किल है हमास के जिनातंकियों ने साथ अक्टूबर को इसराइल को घुटनों पर ला दिया था वो उन्हीं को आज ऐसी सदा ले रहा है कि पूरी दुनिया कांप रही है वहीं इसराइल के एफोस ने अब गाजा पट्टी को नेस्तना बूत करने के बाद दक्षन लेबनान पर कॉपेट बॉम्बिंग शुरू कर दिया अब हिजबुला की अगर बात करें तो अगर हिजबुला इस युद्ध में पूरी तरह नहीं कूदा तो इसरेल लेबनान को भी घुटनों पर लाने में देर नहीं करेगा इसरेल इंतकाम की आग में जल रहा है जो दर्द हमास ने साथ अक्टूबर को इसरेल को दिया अब वही दर्द कई सो गुना करके इसरेल हमास को दी रहा है घाजा पट्टी से बेखत खतरनाक और दिल दहला देने वाली तज़्वीर सामने आने लगी है अब तक तो आपने सिर्फ यही देखा होगा कि घाजा पट्टी के अंदर इमारतें तूट रही है लोग अपनी जान बचाने के लिए भाग रहे है लेकिन पहली बार घाजा पट्टी से आत्म समर्पन की तज़्वीरें सामने आ रही है आत्म समर्पन की तस्वीर बहुत हिरिदय विदारक और बेचैन करने वाली है रूस और योक्रेन में युद्ध इस वक्त भी चल रहा है और पूरी दुनिया ने रूस और योक्रेन के बीट चल रहे युद्ध में भी आत्म समर्पन की तस्वीर देखी है रूस और यूक्रेन के युद में लड़ने वाले फौजी अपने कपड़ों में ही आत्म समर्पन करते हुए देखे गए हैं लेकिन इस्रेल ने बहुत ही खतरनाक अंदाज में हमास के आतंकवादियों का आत्म समर्पन करवाया है दरसल फिलिस्तीन के तमाम न्यूज, वेबसाइट और अकबार इस तरह के खबने चाप रहे हैं कि हमास के आतंकवादियों को निर्वस्तर करके यानि बिना कपड़ों के आत्म समर्पन करवाया जा रहा है एक वीडियो भी पूरी दुनिया में वारल हो रहा है वीडियो में दिख रहा है कि हमास के आतंकवादि सैकड़ों की संख्या में बिना कपड़ों के खड़े है और एक शक्स जिसके शरीर पर कपड़े नहीं है वो अपने हथियारों को हथियारों के डेर पर फेक रहा है यानि आत्म समर्पन कर रहा है गाज़ा पट्टी से आ रही इन तजवीरों ने पूरी दुनिया को चौका दिया है गाज़ा पट्टी की हालत लगातार बिगड़ती जा रही है उसकी वज़ब बिलकुल साफ है दरसल अब गाज़ा पट्टी के लोगों को मदद नहीं मिल पा रही है युद्ध की वज़े से किसी और भी व्योस्था को कायम करना एक चौनौती बन गया है फिलिस्तीन के कई अखबारों का दावा है कि गाज़ा पट्टी के 97 प्रतिशत घरों में राशन नहीं है 90 प्रतिशत लोग अब खाने के लिए दोनिया पर निर्वर हो चुके है हालात बहुत ज्यादा खराब हो चुके है और अब तक जानकारी के मताबिक करीब 18,000 लोग इस जंग में मारे जा चुके है लेकिन अब इसरेल की आर्मी ने एक और नया आकड़ा पिश किया है इसरेल की आर्मी ने दावा किया है कि इसरेल की सेना ने अब तक 7,000 आतनकवाधियों को मार गिरा है 7 अक्टूबर को जब इस्राइल के अंदर आतंकुदी हमला हुआ था उस वक्त भी करीब 3000 हमास के आतंकुदी इस्राइल में घुश गए थे इन मेंसे बड़ी संख्या में आतंकुदी भागने में सफल रह लेकिन करीब 1000 आतंकुदी 7 अक्टूबर के बाद इस्रेल के अंदर इस्रेल की सेना के पलटवार में भी मारे गए थे बड़ी बात ये हैं कि अब लेबनान पर भी इस्रेल ने जबरदस्ट बंबारी शुरू कर दी है फिलिस्तीन के समाचार पत्रों में और न्यूज वेबसाइट में ऐसे कई वीडियो दिखाये जा रहे हैं जिसमें कि लेबनान पर बंबारी की तस्वीरें शेयर की जा रही है तस्वीर देखकर साफ लग रहा है कि दक्षण लेबनान में इस्रेयल के द्वारा कार्पेट बॉमिंग की जा रही है दरसल पिछले हफते हेजबुल्ला की गोलिबारी में इस्रेयल का एक नागरिक मारा गया था उस एक मौत पर भी इस्रेयल की प्रधान मंत्री बेनमिन नेतन याहू ने बेहद सक्त रुख अपनाते हुए एक बयान जारी किया था प्रधान मंत्री बेनमिन नेतन याहू ने छेतावनी देते हुए कहा था कि अगर हेजबुल्ला इस्राइल पर हमला करने से बाज नहीं आया तो इस्राइल की सेना और इस्राइल की एर फोर्स लेबनान की राजधानी बेरूत को गाजा पट्टी और दक्षणी लेबनान को खान योनुस में बदल देंगे इस धमकी के बाद अब दक्षणी लेबनान में भी कारपेट बॉमिंग शुरू हो चुकी है जो इस बात का संकेत है कि युद्ध लगातार भड़कता जा रहा है युद्ध के हालातों में अस्पताल चलाने का अनुभव रखने वाले एक ब्रिटिश मूल के डॉक्टर ने ये कहा है कि घाजा पट्टी में हालात इराक युद्ध से भी जादा बदतर नजर आ रहे हैं उन्होंने इसकी तुलना एक सुनामी से की है वोना मानне सिबने इस एक कि घूल है Even the wars in Iraq and Syria and Yemen that I've been involved in this is the difference between this one and those ones is the difference between a flood and a tsunami . The size, the intensity, the ferocity, the fact that the destruction of the health sector was central to the war effort. All of the, all of, every aspect of this war was just magnified दूसरी तरफ अव इस्रेयल और हमास की जंग तीसरे महीने में प्रविश कर चुकी है और इस तीसरे महीने में भी इस्रेयल फिलिस्तीन के लोगों को राहत देने के लिए जरा भी तैयार नहीं है पहले इस्राइल ने उत्तर गाजा के पूरे इलाके पर जबरदस्ट बंबारी की है और अब इस्राइल दक्षुने गाजा में भी रफा क्रोसिंग और खान योनस पर भायंकर बंबारी कर रहा है हालात ऐसे बन गए हैं कि गाजा पट्टी के बहुत सारे नागरिक एक ही महीने में दूसरी बार विस्थापन का शिकार हो रहे हैं लेकिन इससे भी ज़्यादा खतरनाक कहाने अगाजा पट्टी के वो लोग सुन रहे हैं जो इस्राइल की आर्मी की हिरासत में रहे इस्राइल के एक बड़े अखबार ने कुछ बेहद आपती जनक तस्वीरें प्रकाशित की थी इन तस्वीरों में दिखाया गया था कि फिलस्तीन के लोगों को निर्वस्त्र करके यानि बिना कपड़ों के खुले मैदान में बैठा दिया क्या है यहां तक कि कुछ ऐसी तस्वीरें भी सामने आई जिसमें की सर्फों पर घाज़ा पटी के लोगों को निर्वस्त्र करके बिठाया किया था अब इस्राइल का दावा है कि ये लोग हमास के आधनक वादी है जब कि फिलिस्तिन के अफ़ार दावा कर रहें कि ये लोग आम नागरेक हैं कादोन है अ舞 prec originette लुड़ा है उन्म लोगे वैश्वान उोग हैजा है को नलोगए कसो भी समें का लॉप्र ways के लुए मैं ये थीनल इॉह पैस्पन को उόσाई बुएर बिल्ल ett Vaiन है मomma पिर रमेल, फिहासम फिह प्यार अधारे, बिंद वड़ों दिरुलांब को उमत्स ओबूनो अ ना dealing ढदु algorithms ben 10 लुब है कि पिरुद्पर्मेल, उा झुल 물कान। फिर्ऺ ममेंन 얼ने घय की भी उत्से पार, ढार ऐा मता स्भीन, बारा थानी, वी कोने У वne राब भामाथकश कुल यूम उन्युज फाल चाता, तो सब्काता क्वाइसाओ ब 국민 सक्तशवा क्यों में थाल धायान सब्सक्तोफ झाता स hasn't अज्देख का अवकाता मा राब चाता सर फीय थाल ठाताllo फिल्हाल हालात ये हैं कि इस भयंकर कतलो खारत और पूरता पूर्ण हत्याओं के दौर में दुनिया पूरी तरह से लाचार नजर आ रही है सैयोगत राश्ट सुरक्षा परशद में एक प्रस्ताव लाया किया और उस प्रस्ताव में किसी भी तरह घाजा के युद्ध को रोकने की मांग की गई लेकिन अमेरिका ने अपने वीटो के माध्यम से युद्ध रोकने के प्रस्ताव को खारिश कर दिया इस पर इस्रेयल की प्रधान मंतरी बेनमीन नेतनियाहू ने एक बयान दिया उन्होंने कहा कि अमेरिका ने युद्ध खत्म करने के प्रस्ताव को खारिश करने के लिए वीटो का इस्तेमाल कर सही फैसला किया है दूसरे देशों को बेज बात पर विचार करना चाहिए कि अगर युद्ध रुख जाएगा तो हमास को पूरी तरह से खत्म करना मुश्किल होगा दूसरी तरफ दुनिया एक और संकट में गिरती भी नजर आ रही है यमन का चरमपंथी संगटन होती जिसका की यमन के एक बड़े इलाखे पर कबज़ा भी है अब लगातार ओगर होता जा रहा है खूती अब लाल सागर को जाम करने की योजना बना रहा है दूनिया के इस नक्षे को देखिए इसमें लाल सागर की लोकेशन बेहद हम है इससे पहले भी हूती संगटन ने अपनी ताकत को समंदर में उस वक्त दिखाया था जब उसने पानी के एक जहाज पर बहुत आसानी से अपने लड़ाकों के माध्यम से कबज़ा कर लिया था लेकिन अब हूती की ये धमकी है कि इसरैली ने अगर दूसरे भी किसी देश का पानी का जहाज लाल सागर से होकर गुज़रेगा तो वो उस पर कबजा कर सकते हैं और लाल सागर का रास्ता रोक सकते हैं धमकी ने प्रिटन, फ्रांस और अमेरिका जैसे देशों की चिन्ता को बढ़ा दिया इसरैल युद में AI यानि Artificial Intelligence की एंट्री अब हो चुकी है इसरैल ने हम आज के किलाफ AI सिस्टिम लाँच कर दिया है इस सिस्टिम से हमले और तेज होंगे साथी इसरैल के सेने की जान जाने के संभावना भी ना के बराबर हो जाएगा AI सिस्टिम इतना पावरफुल है कि इससे इसरैल युद की दशा और दिशा दोनों बदल जाएगा हमेशा के लिए बदल गई युद्ध की तकनी इसरैल ने कर दिया युद्ध में AI का इस्तिमार एक दिन में AI हमास पर करेगा सौ हमले बिना नुकसां AI से बरबादी वाली गैरंटी AI मतलब Artificial Intelligence कहीं भी किसी भी वर वो जानकारी जो आपको जीत की सौ फीस्दी गैरंटी देती है वो तक्तिक जिसने परंपरागत युद्ध को बदल दिया जिसने युद्ध का पूरा रिजल्ट बदल दिया उदार सामने है पुतिन के जनरलों ने 72 घंटे में युउक्रेन विजय का ब्लैंड बना है लेकिन फस गया सिर्फ 40 से 42 किलोमीटर लंबी और 6 से 10 किलोमीटर चौड़ी घाजा पट्टी में इस्रेयल घुसा और अब तक फसा हुआ है काखस और समी दोनों पर रूस योक्रेन से और इस्रेयल हमास के बीच शक्ति की कोई तुलना नहीं है रूस और इस्रेयल दुनिया के सबसे उन्नत तक्नीक के हथियारों का प्रोडक्शन करने वाले देश है लेकिन फिर भी भसे हुए है क्यों? क्योंकि युद्ध की दशा बदल गई है क्योंकि युद्ध काम मुक्ष हथियार ही बदल गया युद्ध में आर्टिफीशल इंटेलिजन्स के एंट्री हो गई इस्रेयल युद्ध में AI ने कैसे कोहराम मचा दिया है कैसे बिना बड़े नुकसान के AI के इस्तिमाल से निशाना ज्यादा लग रहा है सठीक लग रहा है और तबाही भी ज्यादा हो रही है यही नहीं जबानों की मौत का डर भी खत्म होता जा रहा है इतिहास में इज्रेल युद्ध AI के इस्तिमाल के लिए याद किया जाएगा AI के इस्तिमाल से क्या फाइदा हो रहा है और भविश्य में कैसे ये संकट बन सकता है दोनों पक्षों को विस्तार में समझेंगे क्योंकि आर्टिफीशल इंटेलिजन्स एक ऐसी तक्नीक है जो अब धीव विकास की अवस्था में है आगे आपको इस्रेल की यहाल लोम यूनिट के बारे में बताएंगे जिसने हमास की सुरंगों के चीतरे उड़ा दिये हैं हब सोरा नाम की AI मतलब आर्टिफीशल इंटेलिजन्स का इस्तिमाल कर रहा है हब सोरा मतलब हिब्रो में दा जस्पल होता है बताया जा रहा है कि इस सिस्टम का उप्योग इस्रेली सेना ने शुरू कर दिया है जिससे वो और ज्यादा हमले कर सकेगी और साथ ही हमास की सक्रिय लड़ाकों को भी खोच कर मरने वाले संभावित नागरिकों की संख्या को भी पहले से ही अनुमान लगा सकेगी इस सिस्टम का इस्तिमाल बंबारी, निशाने चुन में हमास के ठिकानों का पता लगाने के लिए किया जाता है IDF के एक पूरू प्रमुक ने कहा कि मानो खोफिया विशलिशक के जरिये हर साल गाजा में बंबारी के लिए 50 थानों को निशाना बनाया जा सकता है लेकिन हबसूरा एक दिन में 100 लक्ष तयार कर सकती है AI में युद्ध के चरित्र को नया रूप देने की ख्षमता है लेकिन ये याद रखना बहुत जरूरी है कि इसका इस्तिमाल सिर्थ दुश्मन के खिलाप नहीं पूरी मानोता के खिलाप भी हो सकता है ये अत्याधुनिक तक्नीक की मशीनें मैसाईलों से भी ज़्यादा खतरनाक साबित होती है अगर इनका निशाना चूप जाए इन तक्नीकों के इस्तिमाल के पहले बहुत सावधानी बरपनी जरूरी होती है लेकिन ऐसा हो रहा है बता पाना मुश्किल है योक्रेन युद में जब ड्रोनों का इस्तिमाल होना शुरू हुआ तो ये सौदार रूस से ज्यादा योक्रेन को पसंदा है एक ड्रोन की कीमत ज्यादा सी ज्यादा पचास हजार या एक लाग होगी जबकि एक मिसाइल की कीमत कम से कम पचास लाग से एक करोड होगी, अब ये बेहद सस्टे ड्रोनों को मारने के लिए बेहद कीमती मिसाइलों का इस्तेमाल करना पड़े, तो सोचे क्या भाव पड़ेगा? तक्नीक ने युद्ध को आसान बना दिया है, और खातर, खतरना और ज्यादा तबाही वाला बना दिया है, इसके कुछ फायदों को देखिए, इसके बार दिखाएंगे कि इसका नुकसान किस लेवल का हो सकता है। इसके बिना निशाना बना कर हमला किया जा सकता है। दिखा देती हैं कि दुश्मन की लोकेशन क्या है, दुश्मन कितने है, उनकी पास हथियार कितने है, कैसे हैं, जाहिर हर सेना को ऐसे हथियार की जरूरत होती है, लेकिन पूरी दुनिया एतनी उननत नहीं है। और दूसरी बात ये भी। कि AI सिस्टम युद के समय खतरनाग गलत फहमी पैदा करने या दोशप्रचार में योगदान दे सकता है। ये सिस्टम मशीनों के सुझाव पर भरूसा करने की मानुईय प्रवृत्ति को बढ़ा सकता है। इसे रेफॉर्म यानि संशोदित कर सकता है। लेकिन युद में जहां सीमा तै होती है। वहां सीमा नहीं समझने वाले हथियार का इस्तिमाल बहुत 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 खतरनाग हो जाता है। इस्तिमाल गाजा में टार्गेट को हिट करने के लिए किया गया था। लेकिन इस्तिमाल गाजा में हमास के अंतिमातं की तक नहीं पहुँच पाया। इसे लेकर कहा जा रहा है कि घाजा की सुरंग हमास के लिए वर्दान साबित हो रही है। इस्तिमाल अब इन सुरंगों को अपने आर्टिफीशल इंटेलिजन्स सिस्टम से दबा कर रहा है। हमास ने घाजा में जमीन के अंदर कई सुरंगे बनाई है। इससे हमेशा के लिए नष्ट करने का काम आसान नहीं है। AI के साथ ही इस्रेल ने हमास की सुरंगों को मिठी में मिलाने के लिए अपनी यालोम युनिट को तैनात किया है। यालोम युनिट हमास की सुरंगों को खोज रही है और उने नश्ट कर रही है। हेब्रो भाशा में यालोम शब्द का अर्थ हीरा होता है। इस नाम से ही ये युनिट अपनी विशेष्टा बताती है। इस युनिट के स्थापना 1995 में होई थी। 2014 के खाजा युर्द के बाद इसरेल ने इस युनिट को बढ़ा कर लगभग दोगोना कर दिया है। जिसे इसरेली Operation Protective Age के रूप में जाना जाता है। या लोम ने Operation Protective Age में एहम भूमी का निभाई है। इसरेल का स्थेट्टू उसके डिफर्ण सिस्टम यानि सुरक्षा तंद बढ़के का है। आरेन लोम को 7 अक्टूबर को हमास ने कंफ्यूज कर दिया था और 1400 लोगों की मौत हो गई। लेकिन उसका नतीजा पूरा फिलिस्तीन भुगत रहा है। अब तक 17,000 से जादा फिलिस्तीनी मारे गए हैं। इन में महिलाएं हैं, बच्ची हैं, जो जाहिर तोर पर हमास जैसे संगचन के सदस से नहीं थे। हमास के पास तो ज्यादा से जादा 30 से 40,000 लड़ाके होने कानुमान लगाया जाता है। इस खुफिया जानकारी के अधार पर इस्रैली डिफेंस पोर्स 7 अक्टूबर के मास्टर माइंड याया सेनवार की तलाश खान योनस में कर रही है। जिन सुरंगों को खत्म करने के लिए इस्रैल ने अपनी यालोंग यूनिट को तैनात किया है। उन सुरंगों में से ही एक में छिपा बैठा है याया सेनवार। आइडिय अफ खान योनस में लगातार छापे मारी कर रही है। इस्रैल के रक्षा मंतरी यो गैलेंट ने कहा है कि इस्रैली सेना याया सेनवार को धूंड कर मार डालेगी। याया सेनवार लडाई के शुरवात में दक्षन की ओर जा रहे एक काफिले में छिपकर उत्तरी घाजा से कहीं भाग गया है। रिपोर्ट में कहा गया है कि सेनवार घाजा शहर से भाग गया और दक्षन घाजा के खान योनस की ओर चला गया है। रिपोर्ट के मुताबिक इस्रैली सेनाएं मान रही हैं कि सेनवार अभी भी खान योनिस में है या इसके नीचे से गुजरने वाले सुरंगों में से एक में है इस्माइल हानिया हो या या सेनवार या फिर मुहम्मद डैफ हमास का कोई भी नेता हो कमांडर हो या लडाका हो इस्रैली सेना हर एक को चुन चुन कर ठिकाने लगाने के लिए हमले कर रही है इस हमले में इस्रैली सेना के पास उननत हथियार भी है और दुनिया की सबसे तेज सिस्टम आर्टिफीशल इंटेलिजन्स भी चीन के नेता और बड़े-बड़े मंत्री बहुत बड़े खत्रे में पड़ गए है अमेरिका और ब्रिटेन के मीडिया ने दावा किया कि चीन के पूर विदेश मंत्री किन गैंग को जान से मार दिया गया चीन के पूर विदेश मंत्री छे महीने से गायब थी हैरत इस बात पर है कि ऐसे कई केसिज चीन के राश्पती शी जिंपिंग गिरते हुए नजर आ रहे है क्या सतर साल के शी जिंपिंग अपने मंत्रियों और जनरलों के किलर बन चुके हैं चीन के राश्पती शी जिंपिंग पर इसवक्त पूरी दुनिया के नजर है खबर है कि अमेरिका और पशिमी देशों को खोफिया इन्पूर्ट मिले है कि शी जिन्पिंग इस वक्त चीन के अंदर खोफिया तरीके से अपने मंत्रियों और सेना के जनरलों को चुन-चुन कर जान से मरवा रहे हैं ये चीन के ऐसे बड़े और दमदार मंत्री थे जहने जान से मारना वाकई बहुत बड़ी खबर बन चुकी है लेकिन सवाल उड़ता है कि आखिर चीन के राश्रबती शी जिन्पिंग पर ये आरोप क्यों लग रहे हैं कि उन्होंने चीन के पूरो विदेश मंत्री किन गैंग को जान से मरवाया है सवाल ये भी है कि चीन को ऐसी जरूरत क्या पड़ी है कि उसने अपने देश के पूरो रक्षा मंत्री ली, शांगफू और कई टॉप जन्रों को खुफिया तरीके से मरवा दिया है क्या चीन, अमेरिका और योरोपी अदेशों के किसी गहरी साजिश का शिकार हो चुका है या फिर रूस ने चीन को कुछ ऐसे खुफिया इंपूट दिये हैं जो चीन में CIE की गहरी जासूसी और एजेंटों से जुड़े हैं क्या ऐसा संभाव है कि चीन के मंत्री और सेना के जनरल, अमेरिका और ब्रिटन के जासूस और खुफिया एजेंट बन चुके हैं इन हर सावालों का जवाब हम आपको आगे देंगे लेकिन पहले ये जान लीजे कि चीन के पूरु विदेश मंत्री किन गैंग को जान से मारने का दावा क्यूं किया जा रहा है चीन का एटम भम चोरी, जिन्पिन के मंत्री निकले गत्धार चीन में पिछले तीन महीनों से कुछ ऐसा हो रहा है जिसने राश्रबती शी जिन्पिंग के होश उड़ा दिये है पहले आप ये जान लीजे कि अब तक शी जिन्पिंग के इशारे पर चीन के किन टॉप मंत्री और जनरलों को मारा गया है फिर हम आपको चीन के पूरो विदेश मंत्री, रक्षा मंत्री और चीनी सेना में रॉकेट पोर्स के जनरल को मारे जाने के दावे के पीछे का सीक्रेट बताएंगे अमेरिका और ब्रिटिश मीडिया के रिपोर्ट पर अगर यखीन करें तो 57 साल के चीन के पूरो विदेश मंत्री किन गैंग को जान से मार दिया गया है चीन के पूरो विदेश मंत्री 6 महीने से गायब थे रिपोर्ट्स में दावा किया गया कि राश्रबती शी जिन्पिंग ने धोखे की चलते किन गैंग की हत्या करवा दिये रिपोर्ट के मुताबिक चीन ने किन गैंग को यातना देकर उन्हें मौत के गाट उतार दिया है जून दो हजार तेईस के बाद से किन गैंग चीन में रहसिमई तरीके से गायब हो गए थे चीन के दो अधिकारियों के हवाले से बश्शिमी देशों के रिपोर्ट में दावा किया गया है किन गैंग की जुलाई में ही बीजिंग के एक मिलिटरी अस्पताल में मौत हो गई थे जिन पिंग के करीबी पूरो विदेश मंत्री किन गैंग का खोफिया तरीके से मारा जाना चीन में बहुत बड़े बवंडर का संकेत कर रहा है अब आप ये भी जान लीजे कि शी जिन पिंग के इशारे पर चीन में और कौन से बड़े मंत्री और जन्रल मारे गए है 65 साल के पूरो रक्षा मंत्री ली शांक फू को जान से मारने की भी खबर है दाबा किया गया है कि चीन के पूरो रक्षा मंत्री ली शांगपू बशिम देशों की खोफिया एजेंसियों से जुड़े थे जिसके खबर लगते ही उन्हें भी शी जिन्पिंग के आदेश पर जान से मार दिया गया है अब सवाल उठता है कि चीन के राशबती शी जिन्पिंग ने पूरो विदेश मंत्री और पूरो मंत्री को जान से क्यों मर वाया है जरह ये भी जान लीजे विदेश मंत्री और रक्षा मंत्री की हत्या मंत्री किलर बने शी जिन्पिंग दुनिया के ताकतवर देशों में शामिल चीन ने इस साल की शुरवात में विदेश मंत्रे किन गैंग और पूरो रक्षा मंत्री ली शांगफु को उनके पद से वरखास्त कर दिया था चीन के दोनों टॉप मंत्रियों को क्यों जान से मारा गया है इसके पीछे ऐसी वज़ा बताई गई है जिसे आप सुनकर हैरान रह जाएंगे अमेरिका और ब्रिटिश मीडिया के दावों के मताबे चीन के पूरो विदेश मंत्री किन गैंग और पूरो रक्षा मंत्री ली शांगफु पर आरोप था कि इन्होंने अमेरिका को चीन के नियूक्लियर सीक्रेट बेचे हैं जिसके चलते इनकी हत्या की गई है अब सवाल उड़ता है कि चीन के दो टॉप मंत्री अमेरिका से जुड़े हैं इसके ख़बर शी जिन्पिंग को किस ने दी जरा ये भी जान लीजे चीन का एटम बम चोरी जिन्पिंग के मंत्री निकले गद्दा चीन के परमाणू हत्यार और उससे जुड़ी जासूसी की जानकारी छे महीने पहले शी जिन्पिंग को मिल गई थी दाबा किया जा रहा है कि चीन के जिगरी यार रोस ने चीन को आगाख किया है कि उसके टॉप दो मंत्री और जनरल अमेरिका को चीन के परमाडू हत्यारों और प्लैन की जानकारी दे रहे हैं कुछ रेपोर्ट के मताबिक चीन के पूरो विदेश मंत्री किन गैंग और पूरो रक्षा मंत्री ली शांगफू पर चीन के न्यूपलियर सीक्रिट्स बेचने का आरोप था इस बात की जानकारी रूस के उप विदेश मंत्री रोडेंको ने चीनी राशबती शीर जिनपिंग को एक संदेश में भेजा था इस मैसेज के साथ यह उन्होंने आरोप लगाये थे कि पूरो विदेश मंत्री किन गैंग और चीन की रोकेट फोर्स से जोड़े अधिकारियों और चीन के पूरो रक्षा मंत्री चीन के एटम बम की जानकारी अमेरिका को दे रहे थे रिपोर्ट के मुताबिक किन गैंग पर अमेरिका को चीन के नियोक्लियर सीक्रेट्स बेचने का आरोप था चीन के अधिकारियों के हवाले से रिपोर्ट में दावा किया गया है कि किन गैंग के साथ पूरो रक्षा मंत्री ली शांक्फू जोड़े थे यहां तक कि चीन की रॉकेट फोर्स के कमांडर ल्यू योचाओ इस घोटाले में शामिल थे चीन की रॉकेट फोर्स ही चीन के नियोक्लियर प्रोग्राम के लिए जिम्मेदार है इसलिए शी जिन्पिंग के इशारे पर पूरो विदेश मंत्रे किन गैंग और पूरो रक्षा मंत्री ली शांग्फू को जान से मार दिया गया है जबकि चीन की रॉकेट फोर्स के जनरल कमांडर ल्यू योचाओ हफ्तों से गायब बताय जा रहे हैं खबरें तो यहां तक आ रहे हैं कि चीनी सेना के कई टॉप जनरलों को भी जिन्पिंग ने गायब करवा दिया है अभी ये पता नहीं चला कि वो जिन्दा हैं या मारे गये हैं कुल मिलाकर चीन में शी जिन्पिंग के तांडों ने हाहा कार मचा दिया है अब देखना होगा कि चीन में आने वाले दिनों में और कौन-कौन से मंत्री और जनरल गायब होते हैं या फिर मारे जाते हैं सुगदेव गोगामेडी मर्दर केस में गिरफ्तार दोनों आरोपियों नहीं ऐसे खुला से किया कि पुलिस के होशपाता है दावा किया जा रहा है कि सुगदेव की हत्या में आठ से ज्यादा मात्चमाइन है जिनोंने मिलकर हत्या को अंजान दिया इस मर्दर के बाद इन्वेस्टिगेशन ऐसे मोड़ पर अटक गई है जहां कई बड़े नाम सन्ने आ सकते हैं हत्यारे घिरफ्तार खोला मुडर का राज पांच दिसम्बर दो हजार तेईस को सुगदेव को नौ गोलिया मारी गए और उनकी मौत हो गए सीसी टीवी में कहाद दो हत्यारों के अलावा सुगदेव हत्यागान में कितने लोग शामिल है इसका खुलासा हमुना शुरू हो चुका है वेहिकल उपलब कराया गया यह सारे चीज़ जो शूटर्स मौके पते उसको पकड़ने के पहले ही हमने करा किया था अभी यह तो प्रतम चरन हो गया अभी जितना काम होगे यह केवल प्रतम चरन है जो mastermind है जो conspirator main conspirator है उन तक जाल बिछा रखा है तो हमारा next जो चरण है इस पूरा episode को जिस तरह तयार किया उन तक पहुंचे और उनको कानून के सामने लाने का है जैपुर और दिल्ली पुलिस के joint operation में पकड़े गए हत्यारों से जो input मिले है उसने सुकदेव सिंग गोगा मेड़ी के murder को सुलजानी की बजाय उलजा दिया है पहले आप ये जान लीजे कि अभी तक जो हत्या के आरोपियों से जानकारी मिली है उस हिसाब से कितने लोग सुकदेव murder दिल्लानी और हत्या में शामिल है इसकी पूरी जानकारी हम आपको देंगे लेकिन पहले आप ये जान लीजे कि हत्या के आरोप और हत्यारों की कि उसका साथ ही नितिन वाजी भी हत्या करने के आरोप में गिरफटार हुआ है। वहीं हत्या के आरोपियों की भागने में मदद करने वाले बूधम सिंग को भी पोलिस में गिरफटार कर लिया है। वहीं राजस्थान पुलिस में रामवीर जाट को कथित तोर पर शूटरों याने रोहित और नितिन को अपनी वाइट पर मौकाए वारदात से भागने में मदद करने और उन्हें अज में रोड पर छोड़ने के आरोप में गिरफतार किया था SIT के पास एक अहम सूचना आ गया कि मुल्जमान डीडवाना में देखा गया उस सूचना को और डेवलप किया और हमारा स्पेशिल टीम जो है उनको कुछ मुखबीरों से कुछ सूचना मिला जो इनको आगे प्रोटेक्शन दे रहा है तो जो मुल्जमान को पकडने के साथ साथ हमारा टीम्स यहां जेपूर शहर में जेपूर शहर के अंदर इसको कैसे फसिलिटेशन किया कैसे सुविदाय दिया कौन कौन इसमें शामिल थे क्या क्या सुविदाय दिया कहां उसको रुकवाया कहां उसको खाना किलाया यह सार पुलिस के संयुक्त अभियान के दौरान बेर शाम चंडीगड के एक होटल से गिरफतार किया गया है। सुचना पर पुलिस ने चंडीगड में इसी पैलेस में धावा बोला और तीन आरूपियों को यहीं से काबू किया है। जहां पर वो आए और आकर उन्होंने यहां पर फ्रेश हुए और करीब आदा घंटा यहां पर रुके। श्यापुर में मर्डर दोबाई का मिला कनेक्शन। सुचदेव सिंग हत्याकान की कडिया एक से दूसरे और दूसरे से तीसरे तक जुरती जा रही है। इस पूरे हत्याकान को कैसे अंजाम दिया गया। पहली यह जान लीजे। सुचदेव गोगा मेरी हत्याकान का मीन मास्टर माइंड विदेश में बैठा राजस्थान का कोख्याद गैंस्टर रोहित गोदारा है। रोहित गोदारा में सुचदेव के हत्याके लिए शूटर अरेंज करने के जम्मेदारी अपने राइट हैंड मैन विरेंद्र चारन को दी। विरेंद्र चारन के साथ रोहित राठोड रेप के केस में अजमेर जेल में बन था। रोहित ने पूश्टाच में बताया कि उसके उपर रेप का केस दर्ज था। जहां उन्होंने सुखदेव की हत्या की। पूश्टाच में साफ देखा जा सकता है कि सुखदेव सिंग पर रोहित राठोड और नितिन फौजी ने ताबर तोड फारिंग की। उस वक्त तीसरा शूटर भी मौके पर मौजूद था पोलिस के मताबिक वो शूटर था नवीन शेखावत जिसने सुखदेव सिंग के घर की दस दिन पहले रेकी की थी। नवीन शेखावत ही वो तीसरा शूटर था जिसे सुखदेव सिंग पर बोली चलानी थी। लेकिन नवीन मौके पर ही मारा गया। के पटेंडा में केंद्रिय जेल में बंद संपत नहरा पर भी सुखदेव सिंगोगा मेडी के हत्या की साजेश रचने का आरोप है। कुल मिलाकर सुखदेव सिंगोगा मेडी हत्याकांड में अब तक आठ बड़े नाम सामने आ चुके हैं। सुखदेव सिंग के मर्डर के लिए दो नहीं बलकी तीन शूटर मौके पर मौझोद थे। जिसमें तीसरा शूटर नवीन शेखावत मौके पर ही मारा गया। दिल्ली इस्थित क्राइम ब्रांच के दाफ्तर में दोनों शूटर से कड़ी पूश्टाच में बता चला है। गोगा मेडी के हत्या की साजश उनके मर्डर से करीब एक हफ़ते पहले रची गई थी। मौके तक नवीन शेखावत ने पूरी रेकी की थी। शूटर्स ने बड़ा खुलासा करते हुए बताया कि नवीन शेखावत भी उनके साथ है सर्त्या की साजश में शामिल था। नवीन शेखावत को गोली इसलिए मारे गए क्योंकि फारिंग के वक्त वो डर गया था। उसके बारे में भी हम जांच परताल किया, उससे भी कुछ क्लूस मिला। ये सारे मिलाके हमें एक डाइरेक्शन मिल गया है कि किस तरफ कैसे गया। तो हमारे सारे टीम हैं पांस तारिक से ही इन मुलजिमान को दस्तियाब करने का कार्य में लगे हुए था। शूटर गोगा मेडी के हत्या के बाद रोहित गोदारा के करीबी सयोगी विरेंद्र चारण के साथ लगातार संपर्ग में थे। जिसका नाम कई आपराधिक मामलों में भी धा। शूटरों की हालिया लोकेशन का बता उनकी मुबाइल फोन से लगाया गया क्योंकि वो भागने के दौरा विरेंद्र चारण को कॉल कर रहे थे। शूटरों ने पुलिस को बताया है कि वो पहले ट्रेन से हिसार गया और फिर उधम सिंग के साथ मना ली गया वो एक दिन के लिए मंडी में भी रुके मंडी से तीनों लोग चंडिगाड़ा है जहां उन्हें पकड़ लिया गया आठ तारिक को हमें सपष्ट उनका लोकेश अजिस्टिकल एजिस्टेंस दे रहा था उनको हम चंडिगाड सेक्टर 22 में एक होटेल के बाहर से दस्तियाब किया है और उनको अभी राजस्ता लाया गया है और उनको आगे का पूच्ताच किया जाएगा सोगदेव सिंग गोगा मेड़ी की दोनों पत्नियों की तस्वीरें साथ साथ देखिये पहली तस्वीर में सोगदेव सिंग की दूसरी पत्नी शीला शेखावत है जबकि दूसरी तस्वीर में सोगदेव की तीसरी पत्नी सपना सोनी है सपना जहां सोगदेव के मॉडर में किसी करीबी का हाथ बता रही है तो वहीं शीला का दावा है कि वो सुगदेव की तीसरी पत्नी को नहीं जानती है हैरानी की बात तो ये है कि सुगदेव काफी वक्त से अपनी तीसरी पत्नी सपना सोनी के साथ जैपुर वाले घर में रह रहे थे इला मैंने तो नहीं सुनी और नाई कोई थी सपना जी को जानते हैं आप महाँ पर नहीं सर मैं नहीं जानती है प्रोपर्टी का तो मुझे पता नहीं है अभी किसके नाम है सकुंतला जी के नाम पर है हाँ बताया जा रहा है कि सकुंतला जी के नाम पर मुझे बताते है ऐसे क अभी तो सब कुछ सकुंतला के नाम ही है कुल मिलाकर सोगदेव मॉर्डर केस में अभी और भी बहुत से खुला से हो सकते हैं अब देखना होगा कि हत्या क्या रोपी और क्या-क्या राज उगलते हैं शक्तिसगर में मुख्यमंत्री के नाम से पर्दा उट गया दो राज्य बाकी हैं जल्द ही उनमें भी मुख्यमंत्री के नाम का एलान कर दिया जाएगा लेकिन असल लडाई साल दोहजार चौबीस के चुनाव की है दावे तो ये किये जा रहे हैं कि 2024 के लोगसेवा चुनाव में BJP 400 सीटे जीते गी इस दावे में कितना दम है क्या ऐसा मुम्किन है कि BJP 2024 के लोगसेवा चुनाव में 400 से जीज़ादा सीटे ले पाए राजस्थान पलड़ गया मध्यप्रदेश पलड़ गया 36 गड़ पलड़ गया वहाँ आदिवासी सीम चुना और अब क्या पलटेगी बीजेपी के किसमत क्या 2019 और अब 2024 भी बीजेपी का होगा मोधी का होगा क्या 15 साल तक बीजेपी भारत पर लगातार राज करके सभी रिकॉर्ड थोड़ देगी इस बहुत बड़े मुकाफले के लिए बीजेपी तीन सूबों में विधान सभा चुनाओ वाला टेस्ट पास कर चुकी है जमीन से जोड़े नेताओं को सीम बनाया जा रहा है क्या तीनों राज्यों में बीजेपी तीन गुना कमाल करके दिखाएगी क्या जोड़े दिए देगी